Hello Friends, Excel की इस वीडियो में हम VLOOKUP के एक नई ट्रिक के बारे में जानेंगे ये ट्रिक शायद आप नहीं जानते हैं और ये ट्रिक VLOOKUP को और भी डायनामिक कर देता है और आटोमेटिक कर देता है ये ट्रिक बहुत ही उसफुल है तो कैसे करेंगे ये ट्रिक क्या है ये ट्रिक को जानने के लिए ये वीडियो आप जरूर देखिए लास्ट तक हाँ ये जो वीडियो होगा ये वीडियो में जो आपका ट्रिक होगा वो आपका काम और भी आसान इसे करतेगा और जो मिस्टिक का जो एरिया रहता है वो चांसे बहुत ही कम हो जाएगा इस फ्रीक के दोरान तो लेट्स गेट स्टार्टेड तो मैंने यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन डिस्ट बना लिया है अगर आप नहीं जानते कि कैसे ड्रॉप डाउन डिस्ट बनाते है एक्सल में तो मेरा जो वीडियो है जो आई बटन में अभी दिख रहा है उसको प्रेस करके आप जरूर देख लेजिए तो अब चलिए भी लूक अप अप्लाई करते हैं तो हमेशा की तरह लूक अफैलू यह है और एक बात इसको फिक्स करना होगा और मेरे कीबोर्ड में फोर्ग खराब है इसलिए मैं ऐसे फिक्स कर रहा हूँ प्यूंकि जब हम इस फॉर्मूला को ट्रैक करेंगे तब क्या होगा तब यह h5 h6 हो जागा जैसे का अब लोग जानते हैं फिट डेबल एरे इसको पूरा का पूरा स्लेट कीजिए और भी अब चाहिए तो ज्यादा फिस लेट कर सकेंगे कि कोई अगर पहलो याप इंसर्ट के करें तो यह भी आ जाएगा तो इसको भी हमें फिक्स करना होगा क्योंकि एक्सल में क्या होता है क्या होता है क्या होता है क्या यह जब ट्रैग होता है तब यह वान का यह टू हो जाता है मतलब सेल रिफरेंस चेंज हो जाता है इसे लिए अब कॉलम इंडेक्स नंबर के लिए हम कॉलम फंक्शन को यूज करेंगे कॉलम फंक्शन को और एकसक्ट मैच मतलब ZERO करतेंगे और इंटर करतेंगे बस यही है और इसको ड्रैक करतेंगे तो यह सब फैलो रिटrousyvola तो हमें क्या करना इंडिल मालठान के क्या शीजिस की है हमने कि यह जो कॉलम Mla Knee यह जो column function हम यहाँ पर use कर रहा है अगर हम यहांपर column function यह उस करते तो manually हमें 2, 3, 4 करके देना होगा और यहाँ पर match function यूज देखिए यहाँ पर अगर match ओर 4 retrieve करें तो यहाँ पर 4 का स्सक्राइब करें तो उसका कोई को कॉलम नहीं है उससे कुछ data retrieve नहीं होगा तो इसलिए यह नहीं retrieve होगा तो हमने column function से excel को और भी dynamic फी लुकप को और भी dynamic बना दिया and I am sure that you don't know this function this way so thank you for watching this video bye bye